गर्मी के मौसम में बिना AC के रहपाना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि AC का हमारे शरीर पर कितना बुरा असर होता है। आए एर कंडिशनर से होने वाले नुकसान के बारे में जानते हैं। तपती धूप और पसीने से बचने के लिए लोग अकसर गर्मियों में एर कंडिशनर का सहारा लेते हैं। लेकिन इनसान की यह जरूरत कब आदत बन जाती हैं पता भी नहीं चलता। तापमान में जरा सी बड़ोतरी होते ही लोग AC की तरफ दौर पड़ते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह दो पल का सुकून आपके लिए कितना नुकसान दायक है। अई जानते हैं AC से होने वाले नुकसान क्या क्या हैं। ज्यादा देर तक AC या कूलर में जगह ठंडी हो जाती हैं। और वहां बैठने से हमारे शरीर की उर्जा खर्च नहीं हो पाती। इस वज़र से शरीर की चर्बी बढ़ने लगती हैं। और मोटापा बढ़ने का खत्रा रहता है। ज्यादा समय तक AC या कूलर में बैठे रहने से स्किन ड्राइ हो जाती है। इसलिए त्वचा रोग विशेशग्य एक से दो घंटे के अंतराल पर मोईस्चराइजर लगाने की सलाह देते हैं। पांच घंटे या इस से ज्यादा AC में बैठने वाले लोगों की मुकस ग्रंथी को ठंडी हवा कठोर बना देती है। ऐसे में उन्हें साइनस का खत्रा रहता है। ठंडी जगह पर ज्यादा देर बैठे रहने से मांस्पेशियों में खिचाव की समस्या होती है। इस वज़र से सिर दर्ड और जोडों की समस्या भी हो सकती है। ज़्यादा देर तक AC या कूलर में बैठे रहने से ठकान की समस्या हो सकती है। दोस्तों क्या ये बाते आपको पहले से पता थी। कमेंट में बताएं। इसी तरह सेहत से जुड़ी और जानकारियों के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। प्लीज।